दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jyotish Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कन्या राशि के जातकों के बारे में और उनके जीवन में घटने वाली कुछ घटनाओं के बारे में, जो कि मार्च से दिसंबर के बीच में कन्या राशि वालों के जीवन में घटने वाली है। इसे आप एक तरह की भविष्यवाणी भी कह सकते हैं उनके लिए। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक उन घटनाओं के बारे में जानने के लिए, और वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके अगर कुछ नकारात्मक प्रभाव भी आपकी राशि के ऊपर आने वाले हैं इस अवधि में, तो आप उनसे बच सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं पहली घटना की, जो कि आपके जीवन में घटित हो सकती है इस अवधि में। तो मार्च, अप्रैल, मई में आपकी शिक्षा जो है वो बहुत अच्छी रहने वाली है। कोई भी डिसीज़न अगर आप लेते हैं शिक्षा को लेकर तो उसमें आपको सफलता मिलने के पूरे पूरे योग हैं। कोई डिजिटल काम अगर आप करते हैं तो उसमें भी अच्छी सफलता मिलने के योग हैं। तो अगर आप कुछ भी ऐसा कर रहे हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग का काम कर रहे हैं या ऑनलाइन कोई बिजनेस है आपका, तो आप उसे एक्सपेंड कर सकते हैं और उसमें आपको फ़ायदा भी अच्छा मिलेगा। साथ ही साथ शिक्षा को लेकर आप जो भी डिसीज़न लेंगे, किसी नए कोर्स में एडमिशन लेना है या किसी नए इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना है, तो वो भी आपके लिए सकारात्मक प्रभाव लेकर आने वाला है। अब दूसरी घटना की अगर बात की जाए तो जुलाई से पहले अगर कोई बीमारी से ग्रसित थे आप, तो उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। कोई ऐसी बीमारी जो लंबे समय से आपको चली आ रही थी और जिससे आप छुटकारा पाना चाहते थे, परंतु उसमें कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा था, तरह तरह के इलाज आपने करवा के देख लिए, इस अवधि में आप उस बीमारी से जो है मुक्ति आपको मिल जाएगी। और आपका अगर कर्ज काफ़ी लंबे समय से आपके ऊपर कोई था जो बहुत समय से चला आ रहा था, तो उससे भी आपको मुक्ति मिलने के पूरे पूरे योग है। अब तीसरी अगर घटना की बात की जाए तो पूरे वर्ष में आपको पार्टनरशिप में कोई काम नहीं करना है। ये एक तरह की आपके लिए चेतावनी भी है, क्योंकि पार्टनरशिप में अगर आप काम करेंगे तो वहाँ पे आपको नुकसान होने के पूरे योग बनते दिख रहे हैं। और अगर आपको किसी वजह से एक पार्टनरशिप में काम करना भी पड़ जाए तो आपको जो भी डॉक्यूमेंट साइन करने हैं वो बहुत ही ध्यान से आपको करने हैं, पूरे पढ़ के करने हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको धोखा मिलने के पूरे चांसेस हैं। अगर चौथी घटना की बात करें जो इस अवधि में होगी, तो पूरे वर्ष आप ज़्यादा ही इमोशनल रहेंगे, बहुत ज़्यादा इमोशनल रहेंगे, किसी भी बात से बहुत जल्दी हर्ट हो जाएंगे। तो किसी को भी मौका मत दीजिएगा अपने आप को हर्ट करने का, और बहुत ज़्यादा किसी से इमोशनली अटैच आपको नहीं होना है। अब पांचवी घटना की अगर बात की जाए तो अप्रैल तक जो है प्रॉपर्टी में कोई भी डील ना करें। अप्रैल के बाद आपके लिए प्रॉपर्टी में डील करने के लिए सबसे अच्छा समय है, परंतु अगर आप अप्रैल से पहले जो है प्रॉपर्टी में डील करते हैं तो हो सकता है आपको उसका नुकसान उठाना पड़ जाए। अप्रैल के बाद आपकी जो है मैरिड लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी और आपका व्यापार भी अच्छा चलता देखा जाएगा।
तो यहाँ पे जो छठी घटना थी उसके बारे में मैंने आपको बताया कि अप्रैल तक आपके व आपके लाइफ पार्टनर के जो आ, उन दो आप दोनों के बीच में आपकी मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत समस्याएं आ सकती है, परंतु अप्रैल के बाद आपकी मैरिड लाइफ अच्छी हो जाएगी और आपका व्यापार भी अच्छा चलेगा। तो अप्रैल आपके लिए महीना बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। सातवीं घटना की अगर बात की जाए तो मई से दिसंबर तक आपका काफ़ी नेम फेम बढ़ेगा और आपको बहुत ही ज़्यादा दिमागी शांति मिलेगी। आप बहुत समय से जो टेंशन लेके बैठे हुए थे उनमें आपको जो है उन परेशानियों से छुटकारा मिलेगा और आपका दिमाग जो है वो बहुत शांत रहेगा। जो लोग बैंकिंग सेक्टर में हैं, सोशल एक्टिविटी करते हैं, उन्हें इस अवधि में बहुत अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। अब अगर आठवीं घटना की बात की जाए तो मई से दिसंबर तक जो भी लोग फैमिली प्लानिंग कर रहे थे उन्हें इस अवधि में सफलता मिलने के पूरे पूरे योग हैं। काफ़ी समय से आप फैमिली प्लानिंग कर रहे थे, बेबी कंसीव नहीं हो रहा था, इस अवधि में आपको जो है मई से लेकर दिसंबर तक पूरे पूरे चांसेस हैं कि आप उसमें सफल होंगे। साथ ही साथ आपको आपके जो संतान है उनकी तरफ से भी कोई गुड न्यूज़ मिलेगी। हो सकता है उनको करियर में अच्छी सफलता मिले या फिर आ, शिक्षा में उनको अच्छी सफलता मिले। तो ये अवधि जो है मई से दिसंबर तक आपकी संतान के लिए भी अच्छी होने वाली है। अब नौवीं घटना की अगर बात की जाए तो मिड अप्रैल से मिड सितंबर तक करियर में आपके बहुत ही ज़्यादा अच्छी पॉजिटिविटी रहेगी। अगर नौकरी ढूंढ रहे हैं तो आपको अच्छी नौकरी मिल सकती है। साथ ही साथ जो लोग ऑलरेडी नौकरी कर रहे हैं उनको नौकरी में अच्छे प्रमोशन के या अच्छे इंक्रीमेंट के चांसेस भी बनते दिख रहे हैं। अब यहाँ पे अगर बात की जाए दसवीं घटना की तो जुलाई से दिसंबर तक आपका जो है प्रेम प्यार काफ़ी अच्छा रहेगा। लव रिलेशनशिप में कोई भी समस्या यहाँ आती नहीं दिख रही है। अगर कोई एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता के योग बनते दिख रहे हैं। ये जुलाई, जुलाई से दिसंबर तक बहुत ही अच्छा संयोग है ये। और हेल्थ में थोड़ा सा पेट का ध्यान रखिएगा क्योंकि आपको एसिडिटी या अपच की समस्या हो सकती है और लीवर और आ, की समस्या भी आपको यहाँ पे थोड़ी सी होती दिख रही है। तो आपको इस अवधि में जो है अपनी हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब जैसे मैंने बताया था कि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने इस समय को अपने लिए और उत्तम बना सकते हैं और जो बुरे प्रभाव हैं उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको सूर्य का बीज मंत्र रोज़ाना 108 बार जाप करना है। साथ ही साथ गणेश जी की पूजा आप रोज़ाना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो जो नकारात्मक प्रभाव आपकी राशि के ऊपर आने वाले हैं इस अवधि में, उनसे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो ये था आ, कन्या राशि के लिए भविष्यवाणी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।